जी हाँ, सल्मान खान के फैंस के लिए है एक अच्छी खबर. जिस फिल्म के सीक्वल का वो बेसबरी से इंतजार कर रहे थे, उस फिल्म की शूटिंग अब शुरू हो चुकी है. हम आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में फिल्म दबंग 3 की शूटिंग शुरू हो चुकी है. इस फिल्म में सल्मान खान पुलिस वाले चुलबुल पांडे के बच्पन के किस्से भी ला रहे हैं जो पहले गुंडा किस्म का था. बाद में वही पुलिस वाला रॉबिन हुड जैसा बन जाता है. फिल्हाल कन्नड फिल्म एक्टर संदीब के साथ सल्मान ने फिल्म की शूटिंग शुरू कर दी है. फिल्म का पहला शेडूल तेरा दिन का है. हाल ही में फिल्म की पूरी टीम मध्य परदेश के अहिल्या फोर्ट में पहुँची जहां फिल्म के टाइटल सौंग की शूटिंग हो रही है. सूत्रों के अनुसार चुल्बल पांडे पात्सो कलागारों के साथ शूटिंग कर रहे हैं. इस फिल्म में सल्मान खांट दो बिलकुल अलग लुक्स में नजर आएंगे. सूत्रों ने बताया कि दवंग सिरीज की इस फिल्म में सल्मान को पहले बदमाश दिखाया जाएगा जो अच्छे दिल वाला है और वही बाद में अच्छा पुलिस वाला बन जाता है. हम आपको बता दें कि सल्मान ने ट्वीटर पर अपने इंदोर पहुंचने का वीडियो शेर किया है क्योंकि यह शेहर उनका जन्मस्थान भी है. सूत्रों के नुसार मद्य प्रदेश के शेडूल की शूटिंग के बाद पूरी टीम महराश्ट में 80 दिन के मेराथन शेडूल की शूटिंग करेगी. फिल्म इसी साल क्रिसमस के आसपास रिलीज होगी. खबरों के मताबिक दबंग थरी में रज्जो यानी सुनाची सीना भी दिखाई देंगी. ब्यूरो रिपोर्ट नूजवायर